हेलो, नमस्कार, जय हिंद। जीतने वालों को मेरा सलाम और जीतेगा वही जो विश्वास करेगा। तमाम साथियों का स्वागत है। आज हम बात करेंगे हिंदी साहित्य की जितनी भी विधाएं हैं उनका मोटा-मोटा परिचय, जैसे कि ये जो कक्षा कक्ष के अंदर जो कौशल है उसको और विकसित करने के लिए है जो प्रयोग में ली जाती है शिक्षण कौशल को। जैसे कविता विधा हो गई, कहानी क्या है, नाटक क्या होता है, उपन्यास किसे कहते हैं, रेखा चित्र क्या होता है। जो मोटा मोटा जानकारी है या, या यूँ कहें कि जो हिंदी साहित्य की ये जो प्रमुख विधाएं हैं इनकी परिभाषा देखेंगे हम। संस्मरण हो गया, आत्मकथा हो गई, जीवनी हो गई, एकांकी वगैरह हो गई। इन सब की डेफिनेशन, मोटा मोटा परिचय है जो हम देखेंगे। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और पहली बार जुड़ने वाले साथी चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लीजिएगा। प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं एकांकी की, कि एकांकी क्या होती है। तो एकांकी में एक घटना होती है। एकांकी में एक यहाँ पर आ रहा है तो आपके मस्तिष्क में ये बात फिट हो जानी चाहिए कि एकांकी में मात्र एक घटना का ही जिक्र है जो होता है और वह नाटकीय कौशल से चरम सीमा तक पहुंचती है। एक घटना होती है और नाटकीय जो कौशल होता है, जो कला होती है, उस वहाँ से है जो चरम तक, पराकाष्ठा तक है जो पहुंचती है। इसमें संपूर्ण कार्य एक ही स्थान पर, जब एक ही घटना का जिक्र होगा तो वो एक ही जगह एक ही समय में घटित है जो दर्शाई जाएगी। तो संपूर्ण काम जो है, संपूर्ण जो कार्य जो है एक ही स्थान पर और समय में है जो होता है, एक स्थान और एक ही समय में हो रहा होता है। एकांकी में जीवन के किसी एक पक्ष को लिया जाता है, जीवन के किसी एक पक्ष का ही है जो चित्रण किया जाता है एकांकी में। कम से कम पात्र होते हैं, इसमें छोटी-छोटी घटनाओं का वर्णन नहीं किया जाता है। संक्षिप्तता एकांकी के लिए आवश्यक है। यूँ समझिए कि एकांकी से जुड़ा कोई सवाल आएगा तो एकांकी की जितनी भी ये विशेषताएं हैं, एकांकी की विशेषताओं से जुड़ा हुआ ही सवाल है जो परीक्षा में पूछा जाएगा, जिनमें क्या हो जाएगा कि एकांकी में एक घटना होती है, दूसरी बात संपूर्ण जो कार्य एक स्थान और समय में है जो होता है, तीसरी बात एकांकी में जीवन के किसी एक पक्ष को ही लिया जाता है, कम से कम पात्र होते हैं, छोटी-छोटी घटनाओं का वर्णन नहीं किया जाता है और संक्षिप्तता एकांकी के लिए आवश्यक तत्व है। तो ये हो गई एकांकी के विषय में डेफिनेशन। अब देखते हैं उपन्यास। बिल्कुल सीधी सरल बात है। उपन्यास में लेखक जो है मानव जीवन की तस्वीर को इस निपुणता से, इस तरीके से, इस कौशल के साथ प्रस्तुत करता है कि हम उसमें डूब जाते हैं, बिल्कुल खो जाते हैं।
और उसमें वर्णित जो कथा होती है, उपन्यास एक विस्तृत कथा ही कह सकते हैं, तो उसमें जो वर्णित कथा होती है हमें अपनी सी लगती है, हम उससे जुड़ जाते हैं। उपन्यास में जीवन का व्यापक चित्रण होता है, विस्तार लिए होता है, डिटेल के साथ है जो चित्रित किया जाता है घटनाओं को, कथा को उपन्यास के अंदर। ठीक है, आगे बात करते हैं अगली विधा की। जैसा कि मैंने पूर्व में कहा कि हम इस वीडियो के अंदर जितनी भी ये विधाएं हैं उनकी डेफिनेशन, उनकी मोटा मोट परिभाषा क्या है वो देखेंगे। इसकी कहानी विधा आती है तो कहानी एक ऐसा आख्यान है जो एक ही बैठक में पढ़ा जा सके। यानी जब हम कहानी इतनी छोटी होती और इतनी बड़ी भी नहीं होती कि हम प्रयास करते हैं उसमें जब रस आने लगता है, आनंद आने लगता है, तो एक बार में कहानी शुरू करने के बाद में निपटाने की हम कोशिश करते हैं, प्रयास करते हैं। एक ही बैठक का यहाँ पर यही तात्पर्य है कि एक ही बैठक में पढ़ा जा सके और पाठक पर किसी एक प्रभाव को उत्पन्न कर सके। पढ़ने के बाद में कुछ लगे कि हाँ यार कुछ बदलाव था, कुछ परिवर्तन हुआ इस कहानी से, प्रभाव है जो हम पर पड़ा। इसमें उन सभी बातों को छोड़ दिया जाता है जो इस प्रभाव को आगे बढ़ाने में मदद नहीं करती है। कहानी में यानी कि वही तत्व, वही बातें मनोमस्तिष्क में रखकर लेखक लिखता है जिनसे पाठक जो है प्रभावित होता हो। अनर्गल अन्यत्र जो बातें हैं, अन्यथा बातें, उनको छोड़ दिया जाता है। कहानी में जीवन के किसी एक अंक का चित्रण रहता है। बड़ी से बड़ी कहानी भी छोटे से छोटे उपन्यास से छोटी होती है। कहानी में विचार को सांकेतिक रूप में रखा जाता है। इस बात को अवश्य ध्यान में रखिएगा। कहानी में जो थॉट प्रोसेस होता है राइटर का, लेखक का, उसको सांकेतिक रूप में है जो रखा जाता है। अगली विधा की ओर चलते हैं, वो है निबंध। निबंध गद्य की वह विधा है जिसमें विचारों को क्रमबद्ध रूप में रखा जाता है, मतलब एक सीक्वेंस के तौर पर चलता है। यहाँ पर किसी घटना का प्रारंभ हुआ, उसके मिड में क्या चीज़ें हुई, फिर आगे वो घटना कैसे बढ़ी और आखिर में क्या होता है। तो इस क्रम के रूप में है जो निबंध आगे बढ़ता है। और गद्य की ये विधा है निबंध, और विचारों क्रमबद्ध रूप में रखा जाता है। निबंध के लेखन के लिए अध्ययन और विषय का ज्ञान आवश्यक। किसी भी बात पर आप ऐसे लिख रहे हैं, निबंध लिख रहे हैं, तो आपकी अध्ययन व्यापक हो और विषय का जो ज्ञान है वो आपको गहरा हो, तभी आप निबंध को है जो भली भांति निभा पाएंगे इस विधा को। बाबू गुलाब राय नाम के विद्वान हुए हैं, उनका एक कोटेशन है, वो कहते हैं कि निबंध सीमित आकार वाली वह रचना है जिसमें विषय का प्रतिपादन निजीपन या निजपन, स्वच्छता, सौष्ठव, सजीवता और आवश्यक संगति तथा संबद्धता के साथ है जो किया जाता है। यानी कि बाबू गुलाब राय कहते हैं कि निबंध के अंदर ये तमाम विशेषताएं, तमाम चीज़ें हैं जो होनी आवश्यक है। और ये कोटेशन सीधा सीधा देकर भी कई बार परीक्षा में पूछा गया है कि निबंध के विषय में ये कथन है जो किसका है, तो ये है बाबू गुलाब राय साहब का। चलिए अगली विधा का जिक्र हम करते हैं, वो आती है आत्मकथा। आत्म यानी स्वयं की कथा। तो आत्मकथा का जो लेखक है, आत्मकथा का लेखक अपने जीवन के बारे में खुद लिखता है। आत्म यानी स्वयं की कथा स्वयं लेखक लिखता है। दूसरे शब्दों में हम कहें तो किसी व्यक्ति द्वारा लिखी गई अपनी जीवनी आत्मकथा है। किसी व्यक्ति के द्वारा अपने बारे में जो वर्णन किया जाता है, अपने जीवन के बारे में जो वर्णन किया जाता है, या यूँ कहें अपनी जो जीवनी जो लेखक लिखता है स्वयं की, वो आत्मकथा कहलाती है। आत्मकथा का नायक लेखक स्वयं होता है। इसमें वह अपने बीते हुए जीवन पर दृष्टि डालता है, अपने अतीत का विश्लेषण करता है, वर्णन है जो करता है। अगली बात आती है, विधा आती है जीवनी। ऊपर हमने बात की आत्मकथा की। आत्मकथा लेखक स्वयं अपने विषय में लिखता है और जीवनी जो होती है वो लेखक जो होता है किसी दूसरे व्यक्ति के बारे में है जो लिखता है, दूसरे व्यक्ति के जीवन के विषय में लिखता है। यानी जब कोई लेखक किसी अन्य व्यक्ति के जीवन की महत्वपूर्ण घटनाओं को रोचक ढंग से प्रस्तुत करता है तो उसे क्या हम क्या कहेंगे, जीवनी कहेंगे। जीवनी का जो नायक होता है लेखक स्वयं नहीं होता, कोई अन्य व्यक्ति होता है। और जीवनी का जो नायक होता है, जो एक्टर होता है, जो हीरो होता है, वो अगर स्वयं हो तो वो कहलाएगी आत्मकथा। कथाकार राइटर अपने विषय में लिख रहा है तो वो आत्मकथा होगी, अन्य के विषय में लिख रहा है तो वो जीवनी होगी। अगली विधा आती है यात्रा वृत्तांत। आपने सुना होगा कि इन इन अमुक अमुक लेखकों ने यात्रा वृत्तांत लिखे हैं। तो जब यात्रा और वृत्तांत, यात्रा के बारे में वर्णन ही यात्रा वृत्तांत कह सकते हैं मोटा मोटा। तो जब लेखक अपनी यात्रा के दौरान देखे गए स्थानों का वर्णन करता है तो उस यात्रा वृत्त या उसे यात्रा वृत्त या फिर यात्रा साहित्य कहते हैं। लेखक जो होता है वर्ण्य विषय का वर्णन आत्मीयता तथा निजता के साथ करता है। जिस विषय का वह वर्णन करता है उसके साथ उसका जुड़ाव होता है, उसके अपने जीवन का संदर्भ भी उसमें है जो आ जाता है। यात्रा वृत्तांत का लेखक यात्रा के विवरणों में स्थान, उस समय के जो देखे गए दृश्य, वहाँ घटित हुई घटनाएँ तथा व्यक्ति से संबंधित कटु एवं जो मधुर स्मृतियाँ हैं, उन तमाम बातों का है जो चित्रण करता है, जिक्र है जो करता है यात्रा वृत्तांत में। यात्रा के साथ साथ जो जो चीज़ें उसके साथ घटी हुई, घटित हुई, देखी, दृश्य, घटनाएँ, तमाम चीज़ें जिस प्रकार की उसकी जीवन शैली रही यात्रा के दौरान, वो तमाम चीज़ें यात्रा वृत्तांत के अंदर है जो देखी जाती है। अगली जो विधा है वो है रेखा चित्र।
रेखा चित्र के विषय में हम देखें तो जब किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, घटना, दृश्य आदि का इस प्रकार से वर्णन किया जाए, आदि को इस प्रकार से डिस्क्राइब किया जाए कि जो पाठक है, जो पढ़ने वाला है, उसके मन पर उसका हूबहू है जो असर हो, हूबहू चित्र बन जाए, यानी कि पाठक उस रेखा चित्र को, उस घटनाक्रम को पढ़ते हुए इमेजिन करने लग जाए, वो चित्र उसके सामने वैसे के वैसे जो आने लग जाए, तो वो रेखा चित्र की श्रेणी में है जो आएगा। इस प्रकार के वर्णन में व्यक्ति को तटस्थ है जो होना पड़ता है, न इसका पक्ष लेना ना उसका पक्ष लेना, बिल्कुल तटस्थ होकर है जो चीज़ों को उकेरा जाता है, रचा जाता है, तब जाके कहीं रेखा चित्र है जो बनता है। अगली विधा की हम बात करें वो है संस्मरण। संस्मरण यानी याद कह सकते हैं। तो जब लेखक अपने या किसी अन्य व्यक्ति के जीवन में बीती किसी घटना जो पीछे बीती हुई है, उस घटना या दृश्य का स्मरण करता हुआ, याद करता हुआ उसका वर्णन करता है, तो उसे हम क्या कहते हैं? संस्मरण है जो कहते हैं। संस्मरण जो है वो स्मृति के आधार पर लिखा जाता है, ये विशेषता पूछी जा सकती है। संस्मरण जो होता है वो स्मृति के आधार पर, याद के आधार पर लिखा जाता है। संस्मरण लिखने के लिए ज़रूरी है कि लेखक का वर्णित व्यक्ति, घटना आदि के साथ व्यक्तिगत संबंध रहा हो। ये भी बात नोट करने लायक है। संस्मरण वही व्यक्ति लिखा जाता है या वही उसके निभा पाता है जहाँ पर लेखक का वर्णित जिस भी, जिसकी, जिस भी व्यक्ति के विषय में वर्णन किया जा रहा है उससे संबंध या उस घटना से संबंधित व्यक्तिगत उसका संबंध रहा हो। संस्मरण अतीत का ही हो सकता है, वर्तमान या भविष्य का नहीं। लेखक को उसमें अपनी कल्पना से कुछ भी जोड़ने की छूट नहीं है। जो जो घटनाएँ घटित हुई, जो जो जिसके साथ जैसा संबंध रहा, उनको हूबहू लिखना ही संस्मरण है। कल्पना अपने हिसाब से जोड़ तोड़ करना वहाँ पर अनुमति नहीं है, अलाउ नहीं है संस्मरण के अंदर। अगली विधा आती है कविता। कविता के विषय में आप सब विदित हैं कि कविता लयात्मक होती है, अमूर्त होती है, उसमें बिंबों का प्रयोग होता है कविता में, साथ ही उसमें मितव्ययता का खास ख्याल रखा जाता है, यानी कि कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक गहरी बात है जो कहने की कोशिश की जाती है। कविता का जो प्रभाव है उसे विशिष्ट बनाता है। कविता मुक्त छंद में भी होती है और मुक्त छंद का जनक प्रणेता किसे कहा जाता है कमेंट करके बताइएगा। और दूसरी तरफ छंदों के अंदर भी होता है, छंदोबद्ध भी होती है, जैसे कि दोहा में, चौपाई में, जैसे उर्दू में रुबाइयाँ कहते हैं, हिंदी में जो मुक्तक कहलाता है, वो अलग अलग छप्पाई छंदों में बहुत सारे छंद है, रोला, उल्लाला, घनाक्षरी, तो ये छंदबद्ध भी होती है और छंद मुक्त भी है जो रची जाती है।
अगली जो विधा आती है नाटक, और बहुत महत्वपूर्ण विधा है। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने, जयशंकर प्रसाद ने, बहुत लोगों ने बहुत बढ़िया बढ़िया नाटक है जो रचे हैं। नाटक में किसी महापुरुष के जीवन की घटनाओं का अनुकरण किया जाता है। जो कलाकार इन घटनाओं का अनुकरण कर हमारे सामने पेश करता है वो अभिनेता कहलाता है, नायक कहलाता है। नाटक में मूल भाव अनुकरण या नकल होता है। नाटक का आनंद देख कर लिया जाता है, इसलिए यह दृश्य काव्य कहलाता है। नाटक की वास्तविक सफलता मंच पर खेले जाने में है। जिन व्यक्तियों की कथा नाटक में होती है वे आपस में या स्वयं से वार्तालाप करते हैं और वार्तालाप का आधार होती है भाषा। पहले रामलीला के दौरान गाँवों के अंदर कई सारे नाटककार हैं जो आते थे। तो ये थी हिंदी साहित्य की विधाएँ। अगर अच्छा लगा ये सेशन तो लाइक कीजिए, सभी दोस्तों तक साझा शेयर कीजिए। पहली बार देखने वाले बंधु सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लीजिए। अपनी एप्लीकेशन है Navsrijan Classes, प्ले स्टोर पर जाकर आप इंस्टॉल कीजिए। यहाँ पर 1st grade Hindi का सुपर हंड्रेड बैच भी चल रहा है, जुड़कर अपने तैयारी को और बेहतर बना सकते हैं। अपना अन्य चैनल है Navsrijan Classes नाम से जीके का यूट्यूब पर, वहाँ पर जीके की फ्री क्लासेज चलती है। टेलीग्राम चैनल एक Navsrijan Classes नाम से है, दूसरा Kavi Aadi Ganesh Hindi नाम से है, जिसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। ज्वाइन कीजिए। पीडीएफ वगैरह अन्य महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर टेलीग्राम पर दी जाती है। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।